हाय गाइस, नमस्ते केम छो, welcome back to my channel. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ my monsoon hair care routine और ये बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। और गाइस मैं कुछ टिप्स भी आपके साथ शेयर करूँगी और साथ में मैं जो भी प्रोडक्ट्स यूज़ करने वाली हूँ उसका जो नाम है और उसकी जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, ताकि अगर आपको ख़रीदना है तो आप ख़रीद सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक कर देना एंड ये वीडियो आप आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं हेयर ऑयल अप्लाई करूंगी। तो हेयर ऑयल के लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ Kama Ayurveda का वर्जिन कोकोनट हेयर ऑयल। ये प्योर ऑयल है, इसमें कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किए है, इसलिए ये Best Oil है। तो आप आपके हेयर लेंथ के हिसाब से ऑयल को निकाल लीजिए। उसके बाद हम इसकी डबल बॉयलर प्रोसेस करने वाले हैं। तो आपको एक गैस पे बर्तन में थोड़ा सा पानी लेना है, उसके अंदर आपको इस तरह से ऑयल का बर्तन डालना है, थोड़ा सा इसे गर्म करना है। उसके बाद बालों से सारे टेंगल्स को रिमूव करना है। टेंगल्स रिमूव हो जाने के बाद हेयर ऑयल अप्लाई करना है। गाइज अगर आप टेंगल रिमूव नहीं करेंगे और ऐसे ही हेयर ऑयल अप्लाई कर देंगे ना, तो हेयर ऑयल अप्लाई करते टाइम आपके बाल ज़्यादा टूटेंगे। तो ध्यान रखें कि ऑयल अप्लाई करने से पहले बालों से सारे टेंगल्स को रिमूव कर दें। उसके बाद आपको स्कैल्प में ऑयल को अच्छे से अप्लाई करना है। इस तरह से कॉम की हेल्प से आपको ऑयल अप्लाई करना है, जिससे आपके पूरे स्कैल्प में अच्छे से ऑयल अप्लाई हो पाए। गाइज वैसे तो मैंने आपके साथ बहुत सारे ऑयल शेयर किए हैं, सारे ऑयल बहुत ही अच्छे हैं, सारे ऑयल मैं यूज़ भी करती हूँ, लेकिन मैं मानसून सीज़न में ये ऑयल ज़्यादा पसंद करती हूँ और मुझे डाबर आंवला ऑयल भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है और केश किंग ऑयल भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है। लेकिन ये ऑयल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ये ऑयल टीनेजर भी यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए मैं ये ऑयल अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से पूरे स्कैल्प में ऑयल अप्लाई हो जाने के बाद आपको हेयर लेंथ में भी ऑयल को अच्छे से अप्लाई करना है, जिससे आपके फ्रीजी हेयर है या फिर डैमेज हेयर है वो रिपेयर हो जाए। तो अच्छे से ऑयल अप्लाई हो जाने के बाद आपको अच्छे से 10 मिनट तक बालों में मसाज करना है। आपको स्लोली स्लोली मसाज करना है, आपको ज़्यादा ज़ोर लगा के मसाज नहीं करना है। इस तरह से ही मसाज करना है ताकि आपका जो बाल है वो टूटे भी नहीं और उसमें टेंगल्स भी ना आए। तो ध्यान रखें कि आपको स्लोली स्लोली मसाज करना है। मसाज अच्छे से करें जिससे आपका ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव इम्प्रूव होगा और आपके बाल का ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा और बाल बढ़ने में भी हेल्प होगा। तो ये बात आप ध्यान रखें। हेड मसाज हो जाने के बाद हम ऑयल को ओवरनाइट या फिर एक घंटे के लिए बालों में रहने देंगे। मैं अभी एक घंटे के लिए बालों में रखने वाली हूँ, उसके बाद मैं hair wash करने वाली हूँ।
तो hair wash करने के लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ मोरक्कन ऑयल Shampoo. ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा Shampoo है। इसमें पैराबेन, सल्फेट, मिनरल ऑयल ऐसी कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, इसलिए ये बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो सबसे पहले बालों को अच्छे से वेट करें। वेट हो जाने के बाद Shampoo को इस तरह से मग में डालें, इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करें, इसे अच्छे से मिक्स करें। उसके बाद बालों में अप्लाई करें, जिससे आपके पूरे बालों में Shampoo अच्छे से कवर हो पाए। और Shampoo अप्लाई करते टाइम आपको अच्छे से स्कैल्प में मसाज करना है, जिससे जितना भी स्कैल्प में डर्ट हो, धूल मिट्टी हो, वो ईजीली निकल जाए। तो ये बात भी आप ध्यान रखें कि स्कैल्प में बहुत ही अच्छे से बालों में Shampoo को अप्लाई करना है। और जब भी आप हेयर लेंथ में Shampoo अप्लाई करें ना, तो ध्यान रखें कि आपको इस तरह से रब नहीं करना है, आपको इस तरह से Shampoo को हेयर लेंथ में अप्लाई करना है, जिससे आपके बाल टूटेंगे नहीं और आपके बालों में टेंगल्स भी नहीं होगा। तो ध्यान रखें कि आपको इसी तरह से बालों को वॉश करना है। वॉश हो जाने के बाद Shampoo को अच्छे से निकाल लीजिए, बिल्कुल भी झाग नहीं रहना चाहिए। अच्छे से Shampoo को निकालने के बाद आप Conditioner अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं आज मास्क अप्लाई करने वाली हूँ, हेयर मास्क। तो मैं mamaearth का हेयर मास्क अप्लाई करूँगी। ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हेयर मास्क है, नेचुरल है, इसमें भी पैराबेन, सल्फेट, मिनरल ऐसी कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है जो हमारे बालों को नुकसान पहुँचा सके। तो जब भी आप मास्क अप्लाई करो ना, तो आपको Conditioner अप्लाई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो मास्क हो, होगा ना वही Conditioner का काम कर देगा। तो हेयर मास्क को भी आपको Conditioner की तरह ही अप्लाई करना है, जैसे Conditioner अप्लाई करते हैं उसी तरह से। Conditioner को आप दो से तीन मिनट तक बालों में रख सकते हैं, लेकिन हेयर मास्क को आपको दस मिनट तक बालों में रखना है। उसके बाद फिर से हमें वॉश कर देना है। और हाँ, ध्यान रखें कि अच्छे से वॉश करें, बिल्कुल भी झाग नहीं रहना चाहिए। मैंने जैसे आपको कहा, Conditioner अप्लाई करने के बाद भी बिल्कुल भी झाग नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज़ आपके जो हेयर है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, आपके हेयर में डैंड्रफ की भी प्रॉब्लम होगी और हेयर फॉल की भी प्रॉब्लम होगी। तो ध्यान रखें कि अच्छे से Shampoo को निकाल लीजिए। अब मैं बालों को ड्राई करने वाली हूँ। तो ड्राई करने से पहले मैं वेट हेयर में ही अप्लाई करूँगी हेयर सीरम। ये जो सीरम है ये वेला का सीरम है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इसे हम अप्लाई करेंगे जिससे हमारे बाल सिल्की भी लगेंगे और हमारा जो टेंगल्स है वो भी ईजिली रिमूव हो जाएगा। और हाँ, एक बात भी ध्यान रखें कि टेंगल को आप गीले बालों में मत निकालें, आपको ड्राई बालों में ही टेंगल्स को रिमूव करना है। अब मैं हेयर ड्रायर यूज़ करने वाली हूँ, इसलिए मैं हीट प्रोटेक्शन मिस्ट यूज़ करूँगी। तो ये भी वेला का है। तो इस तरह से मैं पूरे बालों में इसे स्प्रे कर दूँगी। स्प्रे हो जाने के बाद मैं बालों को ड्राई करूँगी। तो जब भी आप हेयर ड्रायर यूज़ कर रहे हो या फिर आप स्ट्रेटनिंग मशीन यूज़ कर रहे हो, तो आपको इस तरह से हीट प्रोटेक्शन मिस्ट यूज़ करना ही चाहिए, जिससे आपके बाल डैमेज नहीं होंगे और आपके बाल सिल्की भी लगेंगे। अगर आपको कहीं बाहर नहीं जाना है, आप घर में ही रहने वाले हो, तो आपको नेचुरल एयर में ही बालों को सुखाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे मैं वीडियो बना रही हूँ तो मुझे जल्दी से वीडियो को ख़त्म करना है, इसलिए मैं बालों को अच्छे से ड्राई कर लूँगी ड्रायर की हेल्प से।
बाल ड्राई हो जाने के बाद आपको इस तरह से टेंगल्स को रिमूव करना है। तो ड्राई बालों में ही टेंगल्स को रिमूव करें। आपने सीरम अप्लाई किया है, Conditioner अप्लाई किया है, तो आपके ज़्यादा टेंगल्स नहीं होंगे, तो ईजिली ड्राई बालों में भी टेंगल्स रिमूव हो जाएंगे। तो गाइज़ ये है मेरे बालों का फाइनल लुक। मेरे बाल बहुत ज़्यादा मैनेजेबल लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा सिल्की भी लग रहे हैं और बहुत ही लाइट वेट लग रहे हैं। अगर बालों को सुंदर बनाना है तो आप भी ये वाला रूटीन ज़रूर फॉलो करें।
तो ये था मेरा hair care routine. अब मैं आपसे कुछ टिप्स भी शेयर करना चाहती हूँ कि गाइज़ अगर आप बाहर जा रहे हो और अचानक से बारिश गिरने लगे और बारिश के पानी में आपके बाल भीग जाए तो याद से घर जाके आपको बाल को वॉश कर देना चाहिए, क्योंकि बारिश का जो पानी होता है वो चिपचिपा होता है, तो उसके कारण आपके बाल फ्रीजी हो सकते हैं। तो ध्यान रखें कि घर जाके तुरंत ही गुनगुने पानी से हेयर को वॉश कर दे। गाइस मानसून की सीज़न में हम जब बालों को वॉश करते हैं ना तो उसके बाद बालों को ड्राई होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और पसीना भी बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ऐसी स्थिति में आपको है ना बालों में कॉम नहीं करना चाहिए, बालों में कंघी नहीं करनी चाहिए। बालों को अच्छी तरह से अच्छी तरह से ड्राई होने दीजिए, उसके बाद ही बालों में कंघी करें। अगर आप गीले बालों में ही कंघी करना स्टार्ट कर दोगे ना तो आपके बाल बहुत ज़्यादा टूट जाएंगे और हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी बहुत ही ज़्यादा होगी, तो ये बात ध्यान रखें। गाइस बालों में ऑयल लगाना ही चाहिए। बहुत लोग बालों में ऑयल लगाना अवॉइड करते हैं, किसी को भी चिपचिपे बाल पसंद नहीं है, लेकिन आप एक घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट ऑयल लगा सकते हैं और आपको वीक में एक बार ऑयल लगाना ही चाहिए और मानसून की सीज़न में आपको वीक में दो बार ऑयल लगाना चाहिए। हम सब जानते हैं कि जो Shampoo होता है वो बालों को क्लीन करने में और सिल्की बनाने में हेल्प करता है, लेकिन अगर आप डेली Shampoo करते रहेंगे ना तो आपके बालों से जो नेचुरल ऑयल होता है ना, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, तो वो ऑयल निकल जाएगा और उससे हमारी जो स्कैल्प होती है ना वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगी और उसके कारण हमें डैंड्रफ की प्रॉब्लम और हेयर फॉल की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। तो ध्यान रखें कि आपको डेली Shampoo अप्लाई नहीं करना है। गाइस बहुत लोगों को गीले बाल बांधने की आदत होती है, तो गीले बालों को कभी भी बांधना नहीं चाहिए। अगर आप गीले बालों को बांध दोगे तो उससे भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम होगी और सिर में है ना गर्मी पैदा होगी और उसके कारण भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम होगी, डैंड्रफ की प्रॉब्लम होगी और हमारे जो बाल है वो बहुत ज़्यादा टूटने लगेंगे। तो याद रखें, ध्यान रखें कि गीले बालों को कभी भी बांधना नहीं चाहिए। गाइज आप आपके बालों को कितने टाइम में कटवाना पसंद करते हैं? सबके आंसर अलग-अलग होंगे। अगर हेयर एक्सपर्ट की माने ना तो आपको 3 से 4 मंथ में एक बार हेयर कट करवाना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि जो नीचे के जो बाल होते हैं ना वो डैमेज हो जाते हैं, तो अगर आप ये कट करवाओगे ना तो नीचे के डैमेज हेयर निकल जाएंगे और नए बाल आने में बहुत ही आसानी होगी और जो नए बाल आएंगे ना वो बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही जानदार आएंगे। गाइज आप गुनगुने पानी से नहाते हो या ठंडे पानी से? अगर आप hair wash गुनगुने पानी से करते हो तो अच्छी बात है और ठंडे पानी से hair wash करते हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है।
तो गाइज़ आपको गर्म पानी से hair wash नहीं करना चाहिए, गुनगुने पानी से कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी से hair wash करोगे ना तो आपकी स्कैल्प ड्राई हो जाएगी और उससे आपके बाल भी डैमेज हो जाएंगे और हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी होगी। तो ध्यान रखें कि नहाने का जो पानी है, hair wash करने का जो पानी है, वो ठंडा होना चाहिए या फिर गुनगुना होना चाहिए। गाइज़ ये जो टिप है ना लास्ट वाली, वो ध्यान से सुनना, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपको हार्ड वाटर यानी कि जो क्षार वाला पानी होता है ना, उससे कभी भी hair wash नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऐसा पानी पीने लायक भी नहीं होता है और खाना पकाने लायक भी नहीं होता है। अगर आप ऐसे पानी से hair wash करोगे ना, क्षार वाले पानी से, तो उससे भी आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा होगी और आपके जो बाल है वो बहुत ज़्यादा रफ हो जाएंगे। तो आपको मीठे, मीठा जो पानी होता है उससे ही hair wash करने चाहिए। तो ये था मेरा आज का वीडियो, I hope आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना और आप आपके फ्रेंड्स के साथ या फिर आपकी फैमिली के साथ भी इसे शेयर कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, अगर आप मुझे अच्छी तरह से जानना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना। इंस्टाग्राम का यूज़र नेम मैंने स्क्रीन पे मेंशन किया है। तो मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।